Good morning students. Chapter fifth हमारा सेकंड यूनिट का चल रहा है और उसमें हम पढ़ रहे हैं Validity का चैप्टर। Validity का मीनिंग हमने पिछले वीडियो में कर लिया और उसके बाद उसके टाइप्स हमने कर लिए और आज जो हमारा टॉपिक हम कंटिन्यू करेंगे वो है मेथड्स ऑफ कैलकुलेटिंग Validity या वैधता गुणांक ज्ञात करने की विधियाँ। तो बच्चों, जो वैधता गुणांक ज्ञात करने की विधियों में जो पहली विधि है वो है कोरिलेशन मेथड यानी सहसंबंध विधियाँ। तो इसमें सहसंबंध विधि में जो पहली विधि है वो है सिंपल कोरिलेशन यानी सरल सहसंबंध। तो वैधता गुणांक ज्ञात करने की इस विधि में परीक्षण प्राप्तांकों तथा अन्य किसी कसौटी पर प्राप्त प्राप्तांकों के मध्य क्रम अंतर विधि या रैंक डिफरेंस मेथड या प्रोडक्ट मोमेंट कोरिलेशन से कोरिलेशन की मात्रा को ज्ञात किया जाता है और ये जो मात्रा आती है यही वैधता गुणांक के नाम से संबोधित की जाती है। तो अधिकांश मनोवैज्ञानिक परीक्षणों की वैधता गुणांक जो है वो ज्ञात करने के लिए ये सर्वाधिक सरल एवं प्रचलित विधियाँ हैं। तो सिंपल कोरिलेशन में जो पहला जो मेथड है हमारा सरल सहसंबंध विधि का वो है रैंक डिफरेंस मेथड। तो इस विधि का प्रतिपादन ब्रिटिश मनोवैज्ञानिक स्पीयरमैन द्वारा 1904 में किया गया था। इसी कारण से हम इस विधि को स्पीयरमैन की श्रेणी क्रम विधि या स्पीयरमैन्स रैंक डिफरेंस या रैंक ऑर्डर मेथड कहते हैं। और इस विधि का जो सहसंबंध गुणांक है वो लैटिन भाषा के अक्षर पी पी से प्रदर्शित करते हैं। तो आपको इसमें दिख रहा है बच्चों, ये पी दिख रहा है, तो हम इस पी से जो है लैटिन भाषा का ये अक्षर है, इससे हम प्रदर्शित करते हैं, जिसे हम स्पीयरमैन का पी कहते हैं। तो पी जो है वो स्पीयरमैन से लिया गया है और लैटिन भाषा के अक्षर से ये बना है। और इस विधि द्वारा कोरिलेशन गुणांक की गणना प्राप्तांकों की रैंक के आधार पर की जाती है, यानी कोटि हम देते हैं, ranks first second third fourth हम रैंक देते हैं, उसके आधार पर गणना की जाती है। और इस प्रकार ये विधि जो है सह संबंध गुणांक अधिक शुद्ध प्रदान नहीं करती। और इस विधि की उन स्थितियों में अधिक महत्वपूर्ण कोरिलेशन गुणांक प्रदान करती है ये विधि, जबकि दोनों जो चर हैं उनके प्राप्तांकों की केवल रैंक का ही हमें ज्ञान उपलब्ध हो।
इसके अलावा इस विधि के अंतर्गत सैंपल छोटा होना चाहिए, बहुत बड़े सैंपल पर हम इसको नहीं कर सकते और इस विधि का प्रयोग केवल छोटे समूह पर ही किया जाता है। और ये विधि नॉन पैरामेट्रिक स्टैटिस्टिक्स पर आधारित है, अप्राचलिक सांख्यिकी पर आधारित होती है और जो कि विषम जातीय जो आंकड़े होते हैं उनके लिए ये उपयुक्त नहीं होती। जबकि सहसंबंध गुणांक को यदि शीघ्रता से ज्ञात करने की आवश्यकता हो तब ये विधि बहुत अधिक सुविधाजनक होती है। और इस विधि द्वारा जो कोरिलेशन कोफिशिएंट या सहसंबंध गुणांक का जो मान प्राप्त होता है वो प्रोडक्ट मूवमेंट द्वारा प्राप्त किए गए मान की अपेक्षा कम आता है। तो इसलिए इसको हम जो पी अक्षर है ये हमारा स्पीयरमैन से लिया गया है। तो रैंक डिफरेंस ज्ञात करने का जो फॉर्मूला है वो है P is equal to one minus six sigma D square upon N into N square minus one. तो बच्चों डी से हमारा मतलब है डिफरेंस, तो हम डी ज्ञात कर लेंगे। रैंक्स में क्या डिफरेंस है, दो हमारे पास स्कोर्स हैं और उनमें हम डिफरेंस देख लेंगे। उसके बाद एन मीन्स टोटल नंबर और हम वैल्यू को फॉर्मूला में रखेंगे तो हमारा रैंक डिफरेंस मेथड जो है वो निकल कर आएगा। उसके बाद प्रोडक्ट मोमेंट कोरिलेशन मेथड, तो ये जो प्रोडक्ट मोमेंट कोरिलेशन विधि है ये कार्ल पियर्सन मनोवैज्ञानिक थे, 1896 में उन्होंने इसका प्रतिपादन किया था। इसी कारण से हम इस विधि को पियर्सन प्रोडक्ट मोमेंट विधि भी कहते हैं। और इस विधि का सहसंबंध गुणांक अंग्रेजी के अक्षर आर से प्रदर्शित होता है। तो बच्चों ये जो आर दिख रहा है इससे जो है ये प्रदर्शित होता है, जिसे हम पियर्सन आर भी कहते हैं। और इस विधि के द्वारा सहसंबंध गुणांक की जो गणना होती है वो प्राप्तांकों के आधार पर की जाती है। जो हमें प्राप्तांक प्राप्त होते हैं उसके आधार पर हम गणना करते हैं और इस आधार पर यह विधि बहुत अधिक शुद्ध सहसंबंध गुणांक प्रदान करती है। और ये विधि सामान्य वितरण वर्ग यानी नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व के आधार पर अधिक शुद्ध परिणाम प्रदान करती है। यानी दो चर हमारे पास जो हैं एक्स और वाई के प्राप्तांक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के अनुरूप होने चाहिए। और इस विधि के अंतर्गत सैंपल का बड़ा होना आवश्यक है। पियर्सन में तो हमने क्या किया था, सैंपल छोटा होना चाहिए, लेकिन प्रोडक्ट मोमेंट कोरिलेशन में सैंपल बड़ा होना चाहिए। ये विधि जो है पैरामेट्रिक स्टैटिस्टिक्स पर आधारित है। तो बच्चों पैरामेट्रिक और नॉन पैरामेट्रिक हमने सेकेंड ईयर में पढ़ी थी। लीनियर कोरिलेशन पर आधारित है ये विधि, आरेखीय।
और इस विधि के द्वारा जो कोरिलेशन ग्राफिकल रूप में प्रस्तुत किया जा सकता है, इस विधि का जो, इस विधि से जो सहसंबंध गुणांक हमें प्राप्त होता है तो डेटाज के मीन तथा एसडी पर आधारित होता है, जिसके कारण शुद्ध और विश्वसनीय होता है। तो इस यही कारण है कि विभिन्न मनोवैज्ञानिक परीक्षणों की जो विश्वसनीयता हो या वैधता का जो निर्धारण है वो इसी विधि के द्वारा प्राप्त कोरिलेशन कोफिशिएंट के आधार पर किया जाता है। तो इसका फॉर्मूला है R is equal to sigma X Y upon under root sigma X square into sigma Y square. तो एक्स जो है पहले समूह के प्राप्तांक, वाई जो है दूसरे समूह के, दो प्राप्तांक हो गए, दो के बीच में कोरिलेशन निकालेंगे, एक्स का हमने स्क्वायर कर दिया, वाई का स्क्वायर कर दिया, और इस तरह से हम इस फॉर्मूले के आधार पर प्रोडक्ट मोमेंट कोरिलेशन विधि ज्ञात करते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट विधि है वो है point biserial correlation, sorry biserial correlation, यानी द्विपांक्तिक सहसंबंध विधि। तो वैधता गुणांक ज्ञात करने के लिए द्विपांक्तिक सहसंबंध का प्रयोग उस स्थिति में किया जाता है जब किसी तथ्य का मापन दो श्रेणियों या दो डायमेंशंस जैसे पास फेल या संतोषजनक असंतोषजनक आदि के अंतर्गत किया जाए। दूसरा, ये जो द्विपांक्तिक सहसंबंध है, इस प्र, इसका जो उपयोग है इस प्रकार की विशेष स्थिति में किया जाता है जब एक चर का मापन निरंतर मापनी के रूप में होता है, यानी कंटिन्यूअस स्केल के रूप में होता है, और दूसरा जो चर होता है, पहला चर कौन सा है, एक्स हो गया, और दूसरा चर हो गया वाई, यानी दूसरा जो चर है वो दो भागों में विभाजित होता है। जब हम ये मान लेते हैं कि द्विविभाजित चर कंटिन्यूअस या सतत एवं सामान्य रूप से वितरित है, तब ऐसी स्थिति में बहुत अधिक सूचना प्राप्त करने के उद्देश्य से बाइसीरियल कोरिलेशन की गणना की जाती है। तो ये जो द्विविभाजित जो आंकड़े होते हैं वो इस प्रकार होते हैं कि उनके केवल दो ही प्रकार होते हैं, जैसे पुरुष महिला या विवाहित अविवाहित या प्रशिक्षित अप्रशिक्षित या जीवित मृत या मीडियन से ऊपर मध्यांक से ऊपर या मध्यांक से नीचे। तो इस प्रकार के जब हमारे पास आंकड़े होते हैं तब हम बाइसीरियल कोरिलेशन का प्रयोग करते हैं। और इसका जो फॉर्मूला है वो है R B is equal to M P minus M Q upon S D T minus P Q over Y या यू.
तो आर बी का मतलब है बाइसीरियल कोरिलेशन, are means सहसंबंध, बी मीन्स बाइसीरियल द्विपांक्तिक, एम पी का मतलब है श्रेष्ठ समूह का मध्यमान, आ, मतलब पहला जो समूह है उसका मध्यमान, एम क्यू का मतलब है दूसरे समूह का मध्यमान, मीन, एम मीन्स मीन और पी मीन्स पहला समूह, क्यू मीन्स दूसरा समूह। एस डी टी का मतलब है संपूर्ण समूह का मानक विचलन minus P Q over U या वाई। तो पी इज इक्वल टू प्रथम समूह का अनुपात, क्यू इज इक्वल टू द्वितीय समूह का अनुपात, you means ordinate का मान यानी कोटि जो हमारी है उसका मान। तो ये कोटि का मान क्या होता है बच्चों, जिस बिंदु पर P तथा Q के अनुपात एक दूसरे के वक्र को काटते हैं। तो हमने सेकेंड ईयर में नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व हमने पढ़ा था, एक कर्व बनता है जिसमें एस डीज होते हैं। तो ये एक दूसरे पहले का समूह का कर्व बन गया, दूसरे समूह का बन गया, तो दोनों जहाँ पर वो लाइन जहाँ पर दोनों के कर्व एक दूसरे को काटते हैं तो उस बिंदु को कोटि मान ज्ञात करते हैं हम। और ये जो कोटि मान है ये सरल रूप में पॉइंट फाइव ज़ीरो से पी तथा क्यू का क्यू अनुपात का अंतर ज्ञात करके उसके मान के आधार पर हम जो सी सारणी है उसमें हम ऑर्डिनेट वैल्यू को ज्ञात कर लेते हैं। तो जो ये बाइसीरियल कोरिलेशन है इसकी गणना हम करते हैं कि प्रथम समूह यानी एम पी हम ज्ञात कर लेंगे, द्वितीय समूह का एम क्यू ज्ञात कर लेंगे, फिर संपूर्ण समूह का हम मानक विचलन ज्ञात कर लेंगे, फिर जो है प्रथम समूह का अनुपात, द्वितीय समूह का अनुपात और उसके बाद जो है यू या वाई की वैल्यू हम सी सारणी के द्वारा ज्ञात कर लेते हैं। इस प्रकार से बच्चों बाइसीरियल कोरिलेशन के आधार पर Validity को ज्ञात किया जाता है। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा जो कोरिलेशन मेथड है वो है पॉइंट बाइसीरियल कोरिलेशन यानी बिंदु द्विपांक्तिक सहसंबंध। तो वैधता गुणांक ज्ञात करने के लिए बिंदु द्विपांक्तिक सहसंबंध का प्रयोग उस स्थिति में किया जाता है जब किन्हीं प्राप्तांकों का वास्तविक द्विभाजन संभव ना हो और प्राय व्यवहारिक रूप से एक ही चर के प्राप्तांकों का द्विभाजन किसी एक मापदंड के आधार पर कर लेते हैं और ऐसे ऐसे द्विभाजन को एक प्रकार से वास्तविक द्विभाजन ही मान लिया जाता है। जैसे समायोजित, असमायोजित, सामान्य स्नायु दौर्बल्य, तो एक तो नॉर्मल व्यक्ति और एक मानसिक रूप से दुर्बल व्यक्ति, किंतु यहाँ पर दो वर्गों में भेद केवल एक सूक्ष्म बिंदु के आधार पर करते हैं तथा बिंदु द्विपांक्तिक सहसंबंध की गणना में कभी-कभी द्विभाजी प्राप्तांकों को दो वर्गों में भिन्न-भिन्न तथा शून्य भार प्राप्तांक दिए जाते हैं। तो इस तरह से हम पॉइंट बाय सीरियल यानी जब प्रथम चर निरंतर हो, वह सामान्य वितरण के अनुरूप मात्रात्मक रूप में हो तथा द्वितीय चर गुणात्मक रूप में विभाजित होता है, किंतु असतत और सामान्य वितरण के अनुरूप इसके प्राप्तांक नहीं होते। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात क्या है कि पहला तो कंटिन्यूअस हो, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के अनुरूप हो, मात्रात्मक रूप में, तथा दूसरा जो है जब कंटिन्यूअस या नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के अनुरूप इसके प्राप्तांक ना हो, तब द्वि पॉइंट बाय सीरियल कोरिलेशन की गणना की जाती है। द्विभाजी जो चर हैं उसके रूप में जैसे सफल, असफल या पुरुष महिला या कुछ भी सामान्य या चिंताग्रस्त या समायोजित कुसमायोजित हम कुछ भी ले सकते हैं। तो इस तरह से पॉइंट बाय सीरियल कोरिलेशन का जो हम ज्ञात करते हैं और उसका जो फॉर्मूला है वो है R P B I is equal to M P minus M Q over S D T into under root P Q. तो वही है, R means correlation, P B I means point by serial, M P means प्रथम समूह का मध्यमान, क्यू एम क्यू मीन्स द्वितीय समूह का मध्यमान, और एस डी टी मीन्स सभी प्राप्तांकों का मानक विचलन, पी मीन्स प्रथम समूह का समानुपात और क्यू मीन्स द्वितीय समूह का समानुपात। इस तरह से हम फॉर्मूला में वैल्यूज़ रखेंगे और कोरिलेशन ज्ञात करेंगे। यदि कोरिलेशन हाई है तो हमारा कहने का मतलब है कि हमारा जो परीक्षण है वो वैलिड है, बहुत अधिक वैलिड है। उसका बच्चों नेक्स्ट है वो है मल्टीपल कोरिलेशन, बहु सहसंबंध। तो जब दो या दो से अधिक को पूर्व कथन के रूप में लिया जाता है तब बहु सहसंबंध विधि का प्रयोग किया जाता है, दो या दो से अधिक समूह को। तो मा, मापकों के प्राप्तांकों को सांख्यिकीय रूप में मिश्रित किया जाता है तथा तीसरे मापक से सहसंबंधित करके बहु सहसंबंध ज्ञात किया जाता है। और बहु सहसंबंध गुणांक प्राप्तांकों का एक सेट तथा अन्य मापकों के दो या अधिक सेट के मिश्रण के मध्य कोरिलेशन व्यक्त करता है। इसलिए बहु सहसंबंध गुणांक ऐसी सूची प्रदान करता है जो तीसरे चर के प्राप्तांकों को पूर्व कथित करने के उद्देश्य से, पूर्व कथित मीन्स उसकी भविष्यवाणी या प्रिडिक्शन करने के उद्देश्य से दो या अधिक मापों के श्रेष्ठ मिश्रण को व्यक्त करता है और ये संकेत देता है कि किस प्रकार किन्हीं निश्चित पूर्व कथनों का मिश्रण किसी कसौटी से सह संबंधित होता है। तो इस तरह से हम मल्टीपल कोरिलेशन का उपयोग करते हैं। तो इस तरह से बच्चों ये कोरिलेशन मेथड्स हैं जिनको हमने इस वीडियो में समझा है और इसके लिए आपको जो है शॉर्ट नोट्स भी आ सकते हैं, कोई भी एक विधि पूछ लेंगे, कोई भी एक फॉर्मूला लिख कर पूछ लेंगे। शॉर्ट नोट्स के लिए भी आपको ये विधियाँ सिंपल कोरिलेशन। तो इस तरह से वैधता ज्ञात करने की विधियों में हमने पहली जो विधि पढ़ी है वो है कोरिलेशन मेथड। नेक्स्ट विधियाँ हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you.